Hello friends, welcome again. मैं हूं अर्पित और आज हम बीए फर्स्ट ईयर के डिफेंस एंड स्ट्रेटजिक स्टडीज़ के पेपर को डिस्कस करने जा रहे हैं। इसका फर्स्ट पेपर डिस्कस करेंगे, जिसे आम बोलचाल की भाषा में military science कहा जाता है। तो हम military science के बीए फर्स्ट ईयर के फर्स्ट पेपर को डिस्कस करने जा रहे हैं, जो कि national education policy के हिसाब से आपके फर्स्ट Semester में आता है। तो आइए चलिए देखते हैं इस पेपर को।
आपके स्क्रीन पर डिफेंस एंड स्ट्रेटजिक स्टडीज़ का BA part 1 का फर्स्ट पेपर अवेलेबल है, जो कि national education policy के अनुसार है, ये आप देख सकते हैं। तो आइए हम इसमें देख रहे हैं कि क्या-क्या होने वाला है। कॉन्सेप्चुअल एस्पेक्ट ऑफ वॉर को हमें यहाँ पर जो है इसके रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे। आपके पास 2 घंटे का समय है और टोटल 75 मार्क्स हैं, और यानी कि 75 मार्क्स हैं क्योंकि 25 इंटरनल मार्क्स थे। तो अब हम इसको आगे देखते हैं कि यह प्रश्न पत्र 3 खंडों आवासा में विभाजित है। प्रत्येक खंड में दिए गए निर्देशों का पालन करना है। तो सेक्शन ए, बी, सी या आबासा सेक्शन है, और इसमें आपके जो प्रश्न हैं वो जो कि, कितने नंबरों के हैं, क्रमशः 9, 36 और 30, यानी कि सेक्शन ए में 9 मार्क्स हैं, सेक्शन बी में 36 और सेक्शन सी में 30 मार्क्स आने हैं। तो पहले हम देखेंगे सेक्शन ए। इसमें क्या हो रहा है कि अति लघुत्तरीय यानी कि वेरी शॉर्ट टाइप आंसर हैं आपको देने यहाँ पर। तो और हर क्वेश्चन जो है 3 नंबर का है, 3 क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं। यहाँ पर आप इसमें देख लीजिए कि इस खंड में प्रश्न संख्या 1 से किन्हीं 3 उपप्रश्नों का उत्तर आपको देना है और प्रत्येक उपप्रश्न की शब्द सीमा 50 शब्द है, यानी कि आधा पेज है। एक पेज से ज़्यादा किसी भी हालत में यहाँ पर नहीं जाना है आपको। रक्षा एवं स्ट्रैटेजिक अध्ययन को परिभाषित कीजिए। स्ट्रैटेजिक को हिंदी में सामरिक कहते हैं, तो रक्षा एवं सामरिक अध्ययन या रक्षा एवं स्ट्रैटेजिक अध्ययन को आपको यहाँ पर परिभाषित करना है। युद्ध एवं संग्राम के बीच में क्या अंतर है, ये आपका दूसरा क्वेश्चन है, इसे आपको बताना है। और तीसरा क्वेश्चन है आधुनिक युद्ध को परिभाषित कीजिए। तो ये हो गए आपके 3 प्रश्न। क्रांतिकारी युद्ध क्या है, ये हो गया चौथा। और आपका पांचवा क्वेश्चन है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है, बड़ा ही अच्छा है कि गुरिल्ला युद्ध कला को परिभाषित कीजिए। तो आपको इन 5 में से किन्हीं 3 को अटेम्प्ट करना है। इसके बाद आपके सामने सेक्शन बी आ रहा है, जो कि लघु उत्तरीय प्रश्न है, यानी कि शॉर्ट आंसर है। इसमें क्या करना है कि आपको जो है ये जो दो है, मतलब इस खंड के प्रश्न संख्या दो से जो है किन्हीं चार उप प्रश्नों का उत्तर आपको देना है और प्रत्येक उप प्रश्न की शब्द सीमा 225 शब्द है, यानी कि आपको दो से ढाई पेज यहाँ पर लिखने हैं और चार क्वेश्चन करने हैं। हर क्वेश्चन नाइन मार्क्स का है, यह यहाँ ऊपर लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन। संपूर्ण एवं सीमित युद्ध की अवधारणा की विवेचना कीजिए, ये हो गया पहला। दूसरा है नाभिकीय स्ट्रेटजी की अवधारणा की विवेचना कीजिए। तीसरा है युद्ध के मनोवैज्ञानिक कारणों की विवेचना कीजिए। तो ये हो गए तीन क्वेश्चन। चौथा है कि रासायनिक युद्ध को परिभाषित करते हुए उसके कारक एवं सैन्य उपयोग की विवेचना कीजिए। पांचवा है शीत युद्ध क्या है, इसके प्रकृति एवं लक्षणों की विवेचना कीजिए। देखिए शीत युद्ध जो है वो अमेरिका और सोवियत यूनियन, सोवियत संघ के बीच लड़ा गया था और इसमें अमेरिका की जीत हुई थी, सोवियत संघ की हार हुई थी और फिर वो टूटकर आज का जो आप रूस या रशा या रशिया जिसे आप जानते हैं वो बना था। अभी भी एक शीत युद्ध चल रहा है, कोल्ड वॉर चल रही है अमेरिका और चाइना के बीच में। तो आपको यहाँ पर बताना है कि शीत युद्ध है क्या। तो अभी यहाँ अमेरिका चाइना नहीं, आप यहाँ पर जो है बात करेंगे अमेरिका और सोवियत यूनियन के बीच हुए युद्ध के बारे में। इसकी प्रकृति एवं लक्षणों की विवेचना करनी है। अगला है विभिन्न प्रकार के युद्धों की व्याख्या कीजिए। तो ये हो गया आपका छठा। और सातवां प्रश्न है कि प्राचीन भारतीय युद्ध एवं रक्षा स्ट्रैटेजी की विवेचना कीजिए। सेक्शन सी आता है इसके बाद खंड सा, और ये दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है। इस खंड के प्रश्न संख्या तीन से किन्हीं दो उपप्रश्नों का उत्तर आपको देना है। प्रत्येक उपप्रश्न की शब्द सीमा 475 है। तो अब देखिए तीसरे में पहला क्वेश्चन क्या है कि आर्थिक युद्ध की अवधारणा का वर्णन करते हुए उसके मौजूदा समय की प्रासंगिकता का वर्णन कीजिए। दूसरा क्वेश्चन है युद्ध के सिद्धांतों की विस्तार से व्याख्या कीजिए। और तीसरा है युद्ध की राष्ट्रीय नीति के उपकरण के रूप में व्याख्या कीजिए। तो ये हो गए तीन। और चौथा क्वेश्चन है आपका कि गोरिल्ला युद्ध के सिद्धांतों का वर्णन कीजिए। तो देखिए गोरिल्ला युद्ध निश्चित रूप से काफी इंपॉर्टेंट है। इसी पेपर में दो बार ये क्वेश्चन आया है, एक बार लघु उत्तरीय में और एक बार दीर्घ उत्तरीय में। तो गोरिल्ला युद्ध के सिद्धांतों का वर्णन कीजिए। तो ये आपका पेपर था military science का, defence studies का। तो आज के लिए बस इतना ही। इससे रिलेटेड सभी जो है आपके वीडियो क्रिएट किए जाएंगे और आपको कंप्लीट कोर्स इस चैनल पर मिल जाएगा। आपको कोई भी बुक वगैरह खरीदने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो आप और किस सब्जेक्ट के पेपर देखना चाहते हैं मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.